हाँ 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 यार कॉलेज के सुहाने दिन याद आ गए हम सब क्या धमाल क्या मस्तिक्या करते थे नहीं सच यार यें गाइस अम रिली हपी हाँ तुम दोनों आसके नहीं आभे थैंक यू यार जब तुमने हम दोनों को बुलाया ना तो मुझे लगा की इससे अच्छा मोगा नहीं मिल सकता है अपने पुराने दोस्तों से फिर से मिल लेगा, नहीं? सच है यार, Gautam, तू जब यहाँ है, तू मुझे बड़ा शौक लगा मुझे तो लगा था कि तू यहाँ आए गा ही नहीं तूकि सबसे जादा बैंग तो तेरी ही बजाते थे हम हाँ, उस वक तूझे एक मुक्का नहीं दे सका था ना? कोई बात नहीं, आज मार लोंगा या बच्चों की तरल लड़े भाई यार सांतो हो जाना, बैठा आराम से एक सिर नहाता हूँ मैं, एक मिनिट बस का इससे सीध बात Impact यार एक लेटर आया है यहांपे हिलो फ्रेंट्स, इस षनिवार को एक successive स्याम आप सब का इंतजार कर रही है, कृशन बंगलों में आप सब का स्वागत है यह मेरा वादा है आपसे के शनिवार का यह साम आप सब की जिन्दगी हमेशा के लिए बदल देगी आम पढ़ना यार नामी नहीं लिखा है इस पर यार लेकिन है एक बात बहुत अजीब है जिसने भी मुझे इंविटेशन भेजा है उसको ये कैसा बता कि तुम दोनों भी यहाँ पर आया हुए हो अरे यार इस इंसान को तो हमेशा शक करते रहने की आदत है चिल यार कम ओन खाना खाते है बाह बाह आपरे बाह यार टेकरणेशन है यार ऐसा ताम जाम तो किसी फिल्म साड एक्टर की शादी में होता है जाथा था मुझेदार पार्टी होगी यार सही मैं मज़ आगिया अच्छी तो देख यार दामेंड मर्चंट सुरेश भायर उनकी पत्नी यार और भू देख टेक्स्टाल किंग मुकेश जी भी आई हुए यार मुझे तो लगा था कोई चोटी-मोटी पार्टी होगी है यार बॉस यार तो बड़ी-बड़ी हासी आई हुए है उतर देखो देखो कॉमनी भी आई हुए है तरी यार कोलेश के बाद सीधा आज देख रहा हूं इससे तरी यार उसे भी देखना बनकर शादी हो गए हुए हुए दमनी हाई हरे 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 विक्की हाई हरे तुम सब भी आओ बटे सुप्राइज लो दमनी सर्प्राइज सो तम बिलेगा जब हमें पता चलेगा कि इस पार्टी का होस्ट का हुए येस मैं हूँ होस्ट मैंने बुलाया और आप चले आए आप आए मेरी महफिल में महरबानी आपकी मैं भले ही हवा में उड़ता रहूँ पर आपके लिए बैठने का बंदोबस किया है मुझे पता है आप सभी को ये सवाल परेशान कर रहा होगा कि आपको किसने आमंतृत किया है उसका जवाब बाद में दूँगा पहले ये बता दूँ कि आपको यहां क्यूं आमंतृत किया गया है एक भव्य आलिशान आँखों को चकाचौंद कर देने वाला नजारा देखने के लिए एक ऐसा प्रभावशाली शानदार तमाशा आपको दिखाऊंगा जिसे शब्दों में बया नहीं कर सकता अरे यार कि दो कुछ जादा ही सिस्पेंस बढ़ा रहा है यार धिरज रखना यार आपका इंतजार खत्म हुआ वहाँ देखिए पीछे उस पानी की टंकी में आपकी जिन्दगी बदल दूँगा मैं घबराइए नहीं जाईए वहाँ तकी में से क्या है अर्ण वहाँ अर्ण वहाँ आप लोग जब इस बंगलो में पहुचें तो क्या देखा लोगों ले और एक बात अगर आप लोग निर्दोश हैं तो कुछ भी चुपाने की कोशिश मत करना क्योंकि एक जूट को चुपाने के लिए दूसरा जूट बुलना पड़ता है और दूसरा जूट चुपाने के लिए तीसरा जूट और CID ऐसे लोगों के साथ कॉपरेट नहीं करती जूसरे को जानते तो है पर आज हम काफी सालों के बाद मिल रहे हैं सर और यहां एक अट्टा होने की बज़े है हम यह अपने आप नहीं आये थे बलकि हमें यहां किसी ने इन्वाइट किया था हाँ सर यह दिखे सर हम सबको यह इंविटेशन कार्ट मिला था कमाल है नाम भी नहीं लिखा और आप लोग यह पहुँच भी गए सर हमें लगा हमारी किसी दोस्त ने हमारे साथ मजाग किया होगा लेकिन जब हम यहां पर पहुँचे तो उसके बाद जा था ना मजजदार पार्टी होगी यह सही मैं मजाग यह सर्प्राइज तो तम बिलेगा जब हमें पता चलेगा कि इस पार्टी का होस्ट का होल है मैं हूँ होस्ट मैंने बुलाया और आप चले आए वहां देखिये पीछे उस पानी की टंकी में आपकी जिंदगी बदल दूँगा मैं नकाफ पोष्ट यह काम करते हैं इस बंगले की पूरी जानकारी निकालते हैं सर सर खाट अनिकल सर यह दिखे सर यह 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 कैसे हो गया है सारूंके साप को बिला लगता है पानी में कुछ कर बढ़ है बेचारे डाइवर्स, बेवजे मारे गए पास समझ में नहीं आरी है तीनो आदमी डंकी में मरे कैसे है साडों के साब चेक करने है अगर पानी में जहर होगा तो पता चली जाएगा अभीजीद अभीजीद इंसान का रंग तो नहीं बदलता है अगर उसमें जहर होता है लेकिन इस पानी का रंग जरूर बदल जाएगा अगर इसमें जहर होगा सर अगर इसमें जहर होता तो पानी का रंग कैसा हो ना चीर इस पानी का रंग नीला हो जाना चाहिए अगर इसमें जहर हो तो लेकिन इसका रंग नीला नहीं हुआ है वैसा का वैसा ही है इसका मतलब साफ है अभीजीद इस तंकी के पानी में जहर बिलकुल नहीं है पानी में जहर नहीं है तो पिर इन लोगों की मौत हुई कैसे अब ये तो लाशों को अच्छी तरह से चेक करने के बाद ही पता चलेगा विनी, निकल एक काम करो, लाशों को बाहर निकालो और डक्टर साडूके के साथ फॉरल सिक लाब बेजने के अंतिजाम करो पता तो चले कि डाइवर्स वस आदमी की मौत आखिर हुई कैसे पत्थर बांद के नीचे फेग दिया गया बेचारे ने बाहर आने की कोशिच भी की होगी लेकिन चेन और रसी की वज़े से बाहर नहीं आपाया सलकता है खुणी ने उन दोनों गोताखोरों के लिए पहले से जाल बिजा रखा था उसने इस टंकी में लाज चान भूज के डाली वो जानता था कि गोताखोर पानी में जाएंगे और फिर जाल में फश जाएंगे तो अखुता है निखिल लेकिन खुनी को कैसे पता कि दोनों गोटा Home पानी में ड को अगर यह उसकी साजिश थी तो अमें पानी में या तंकी में कुछ तो मिलना चाहिए हासर ना तो आँ में पानी में जहर मिला और नहीं तंकी में कोई हप्यार है हाँ, लेकिन सवाल वहीं का वहीं है उन दोनों गोता खोनों को उसने मारा कैसे सर पार्टी में आने वाले किसी भी महमान ने उस महमान नवाजी करने वाले की शक नहीं दी क्योंकि उसने मुखोटा लगा रखा था लेकिन सर एक बात समझ में नहीं आई उसने इन सब लोगों को बंगलो में एक लाश तेखने के लिए क्यों बुलाया और उन्हें कार्ट से नहीं बुलाया खुद हाथ से लिख के इन्वाइट किया ये खोनी अजीब तो है लेकिन चालाग भी है पीछे कोई सबुत छोड़ता ही नहीं निकल बंगलो अच्छे तरीके से छाण मारा ना? सर, स्पीकर, माइक और मुजिक सिस्टम कैलाओ कुछ नहीं मिला सर स्पीकर, माइक और ये मुजिक सिस्टम ये लाइटिंग, ये डेकरेशन उसने किसी से तो करवाया होगा ना? निकल, पता लगा वो कौन साइमेंट मैनेजर था या डेकोरेटर था इसने बंगलो को सजाने का काम किया था और बंगलो के मालिका भी पता लगाओ सर, सर जिस आदमी की लाश इस टैंक में थी उसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला उसकी फोटोस अभी पोली स्टेशन में बिचवात हो वो सकता है किसी ने उसके गायब होने के रिपोर्ट करवाई हो और फोस्टर भी लगवात हो शेयर में, शायद कोई पहचान ले आतारीका अ, गुद मॉनिंग साइ अरे गुद मॉनिंग तो तब होगी जग तुम लोगा में इन लाचों के बारे में बताओगे हैं, सारू के का है यही है लाब में यही है लाब में मतलब? नहीं दिखाई नहीं दे रहा है कही कोई केमिकल तो नहीं बनाया नहीं उसने गायव होने का जो पीके बैट गया कहीं, गायव हो गया? मिस्टर इंडिया की तरहा? का है? सौन के का है? पोरे. सोरा है? इसकी तो वो? तारीका, ये किसकी लाच पढ़ी है कितने दिनों से? बत्वु आ रही है लाच को, भेग दो लाच को बागए! अरे पापरी, तु साड़ाए! लाच के? लाच के? नहीं, तो डॉक्टर साड़ाए! पर? क्या कर रहे हो एदर? इजगे है? ने मैं मानता हो हूँ कि तुम लाचो के साथ गपे मारते हो, लेकिन अज सोने भी लगे लाचो के साथ? सोने ही रहा था! तो फिर क्या कर रहे थे आप? सोच रहा था! सोच रहे थे आप, अच्छा? तो फिर क्या सोचा आपने जरा बताई है हमें भी है? मैंने ये सोचा बॉस कि ये आदमी जो है ये पानी में गिरने के बाद नहीं मरा है बलकि मरने के बाद पानी में गिरा है सर लाश तो हेल भी नहीं सकती है तो पिर यह पानी में तैरने कैसे क्या होगा यह गया नहीं बॉस इसे पानी में डाला गया है मरने के बाद इसकी मौत तो पंदरा दिन पहले ही हो गई थे क्या का इस आदमे की मौत पंदरा दिन पहले होई है यह कैसे कह सकता है तो सडूंके एक्सपिरियन्स दाइनेम इस डॉक्टर सालू के बस मुझे इसके शरीर में वो केमिकल्स मिलें जो बॉड़ी को प्रिजर्व करने के काम में आते हैं ताकि लाश सडना चाहे यार वगर ऐसे केमिकल्स तो मुर्दागरों में होते हैं बिलकुल मकर सडना के एक बात समझ में नहीं आ रही है इन दोनों डाइवर्स को मारने के लिए एक लाश का इस्तमाल क्यों किया गया कोई तो वज़े होनी ही चाहिए सडना के कोई तो वज़े जरूर है पर क्या सर इन गोताखोरों का अगला पिछले रिकॉर्ड चेक किया है इनका कोई भी दुश्मन नहीं था इनने तो एन मों के पुपलाया गया था मगर इन दोनों की मौत पानी के अंदर हुई कैसे सडन के पानी के अंदर पानी के अंदर पानी के अंदर बिजली का करंट ये कैसे साडन के बोस सब ये तो मैं नहीं बता सकता है ये तो आप लोगों को पता लगाणा पड़ेगा पानी की टाकी में बिजली का करंट पता लगाना पड़ेगा इस पानी की टाकी के बारे में और ये भी पता लगाना पड़ेगा कि वो एलेक्ट्रिक का वायर उस पानी की टाकी में आया कहा से इस लाश का फोटो निकालो और शेर के सारे मुर्दा घरों में पेज़ दो पता चल जाएगा किस मुर्दा घर से इस लाश को लाया गया और पानी की टांकी में डाला गया दोनों गोता कोर हमारी आखों के सामने थालाश निकालने के लिए पानी के टंके में उतरे थे समझ में नहीं आरा ये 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 बिजली का करंट पानी में लगा कैसे हो ने मेरी दंदर जाके देखो जरा देखो कोई इलेक्रिक स्विच कोई बिजली का वायर बगारा देखता है कुछ तो होना चे सर पूरी तंकी अच्छी तरह से चेक करके देख लिए सर तंकी की सारी दिवारे एकदम सही सलामात है कोई छेद नहीं है ना ही या कोई वायर है ना ही कोई लेक्रिक स्विच कमाल है बिजली का करेंट आया कहा से बार आज़ो सर मैंने शहर के सभी डेकुरेटर और इवेंट मैनेजर से पूछताश कर ली है सर बड़ यजीब बात है किसी को इस बंगले को सजाने का कॉंट्रेक्ट नहीं दिया गया तो पिर ये लाइटिंग ये सजावट उस नकापोश ने खुद की है इसमें तो बहुत टाइम लगा होगा सर बहुत समय लेकर ही उसने इस सब प्लैन बनाया था हम अगर प्लैन क्या है उसका चाहता क्या है वो पहले कुछ लोगों को बंगलो में बुलाता है इन्विटेशन की वज़े नहीं बताता और दिखाता है एक आदमी की लाश और अभी तक ना तो मारने वाले का बता चला है ना मरने वाले का मैं आपसे फिर पूछता हूँ अच्छे से याद करके बताईएगा क्या ये लाश आप ही के मुर्दा घर में थी? हंड़े पसंड 15 दिन पहले इस की लाश समंदर के किनारी पुलिस को लावारस मिली थी उसके बाद इसी मुर्दा घर में रखा गया था डॉक्टर सार तो फिर ये लाश उस टंकी में कैसे पहुँचे? अब वो लाश पानी के टंकी में कैसे चली गई ये तो पता नहीं है लेकिन यहां से बाहर निकली वो भीकु की वससे भीकु? कौन भीकु? ये मुर्दा घर का अटेंडेंट है उसे किलापरवाई से लाश चोरी हुई है चोरी हो गई? किसे चोरी किलाश? भीकु ने देखा है उसे? देखा भी और नहीं भी देखा दरसल वो डर गया रहा है साफ साफ बोलिए आप कहना क्या चाह रहा है ये बात तो आप भीकु से ही कुछ देजी कहा मिलेगा भीकु? कोई ना कोई छेड़ चाड़ तो की गई इस पानी के टैंक के साथ इसको बाहर से भी चेक करो साफ देखो विल्नी इतर देखो कोई इलेक्ट्रिक वायर अगरा देखता है क्या? सर सर ऐसा कोई वायर देख नहीं रहा है जिससे इस टंकी में करेंट पास किया जा सके सर इधर भी आसपास कोई एलेक्ट्रिक वायर दिखाई नहीं तेरी सर जो नहीं दिख रहा है वही डूढ़ना है विनीद दोनों की मात करेंट से हुई है और करेंट लगाया उन्हें पानी की टंकी के अंदर कुछ ना कुछ करबन इसी के अंदर ही है नो क्यारा थेरा पंदरा हजार लीटर तंकी तो पोरी बरी वही थे ना अश्यर् याँ है को 5,000 लीटर तीन हजार लीट्र और तीन हजार लीटर आठ तीन कियारा और वो जो 4 लीटर का पानी का टैंक है यह तो पोरा भरा ही नहीं था मुशकिल से हजार लीटर पानी हो गा सर बाकी का पानी कहा गया है? तंकी में तो कोई छेड भी नहीं है वही तो पानी का टैंक है पंदरह हजार लीटर का जब पानी बाहर निकाला गया था तो पूरा भरा हुआ था पानी बाहर आता है मुश्किल से क्यारा बारा हजार लीटर बागी का तीन हजार लीटर पानी गया का आई, आई कहा है बिखू? अभी तो यह जा, पता नहीं किदर गया बिखू? बिखू? यह आपका भीगू? ऐसा? ऐसे आदमी को नौकरी पर रखेंगे तो लाशे तो चोरी होंगी? चोरी नहीं, साहब! गयाब, साहब, गयाब! गयाब हो गई, साहब! तुमने तरजी शराब पी है? कितनी बार तुमको संगाया कि शराब पीका र्यूटी पर मताया करो? अब तुम्हे नोकरती ही निकालना पड़ेगा! साहब, साहब, साहब! गल्ती हो गई! क्या करो तुझिया मेरी गल्टी पल्टी हो गई, साहब! देखो, सीधे खड़े रहो और सीधे सीधे हमारे सवालों का जवाब दो, हम C.I.D. से हैं! ओके साहब, विको और पठले रिपोर्टिंग सार! सार, ये बातल ब्रिगेड का आदमी हमारा दिमाग खराब कर देगा! देख पर कौक, ना तक बंद करो और सीधे सीधे बताओ, तुमने किसी को लाश को चुराते होए देखा था लाश, कि चुराते होए देखा था किसको देखा था? उसको देखा था उसको? कौन था वो? कौन था… वो थी, आत्मेth आत्म। लेख, तु अभी पिये हुए, शाहिद उस दिन भी पिये हुए था इसलिए तुम्हे आम इंसान में एक आत्मा दिखाई थी मैं नशे में था, तब होश में था साहब कैसे भूल सकता हूं साहब वो काली खामोशिराथ मैं था साहब मेरी तनहाई थी, और थी मेरी बोटल साहब मैंने देखा कि अचानक में दर्वाजा खुला फिर मैंने देखा साहब साहब वो आवा ये आवा कहा से आ रही साहब लुकाम में चाह्दः भी आट लुकाम में चाहब पंधेड़ साहब भ्लाव हया है यह काला कोट में डॉक्टर नहीं, डॉक्टर तो सपेद खुद बहुत रहर pandemia काला काला को .... लॉक्टर नहीं की बहुति रहार आटक नहीं साब, भाटक उस आत्मा को देखके दिमाग का भाटक बंद हो गया, साब एक बार में समझ में नहीं आता, मैंने कहाना कोई आत्मा वात्मा नहीं होती, ये सब तुम्हरा प्रहम है, समझा है, साब प्रहम नहीं है, आई शपत साहब, खोड़ा नहीं सांगा इसमे मेरा विश्वास करो, साब, विश्वास करें, तुम्हारा, साब, अभी मैं आपको कैसा यकिन देला हूँ, हलो, अच्छा, साब, साब, आप मेरे को समझदार लगते हो, क्योंकि जो मैं समझ रहा हूँ, वो आप अच्छी तरह से समझ रहे हूँ, और समझदार लोग ही आत्मा को समझ सकते हैं, इतना ना समझ तुम्हे भी नहीं हूँ, आत्मा नहीं होती, शायद। सर, सब बंगले के आसपास वाले लोगों से पता चला है कि बंगले का मालिक, पिछले साथ सालों से आस्ट्रेलिया मेरा रह रहा है, इसका मतलब वो बंगला साथ सालों से खाली पड़ा है, हाँ सर, ओहो, तो खुनी ने इस सारा खेल रचने से पहले, बंगलों के बारे में पूरी जानकारी हासिल की होगी, पुल्य, अगर साथ सालों से वो बंगलों खाली पड़ा है, तो फिर पानी की टंकी भी खाली होनी हाँ सर इसका मतलब खुनी ने प्लैंग के मुताफिक उस तंकी में पानी भरने के लिए टैंक करस्मा गवायों एक नहीं कैसा है इक्जाक्ली पता करो किस वोटर सप्लायर ने उस तंकी को भरने का ओडर लिया था सर अप्डर नहीं कर रहा हूं साब पिंती कर रहा हूं तो बोल आप भी बोल दिये ना सर मुझे लगता है भीकू सज बोल रहा है वो आत्मा ही थी दर्वाजा खुलना हवा चलना लाइट का यू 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 अन आफ होना जब आत्मा आती है ना तो भी ऐसा होता है मैं क्या मुल रहा हूं सर एक बार पता लगाने में हमारा क्या जाता है पता तो लगाना ही पड़ेगा कि ये चक्कर है क्या और मान लेते हैं कि आत्मा वाली बात सच है तो भीकू के हलावा किसी और ने भी तो इस आत्मा को देखा होगा उद्दागर के स्टाफ से पूछ ताच करनी पड़े कि तुने अभी अभी कहा कि इन दोनों डाइवर्स की मौत इलेक्रिक शॉक की वज़े से हुई है और अब तु कुछ और ही बता रहा है जो दिख रहा है वही बता रहा हूँ इनके शरीर पर ये जलने की निशान हैं के नहीं है सारूंक ये इलेक्रिक शॉक की वज़े से कोई इतना जलता है क्या इतना जलता है आप क्या बात बदलता है तो बार बार अरे बात का बदल रहा हूँ मैं ने तो क्या मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ, कि यह जो इनके शरीर पर जलनेogi की निशान आए हैं, यह electrick shock की वज़े से आए हैं ये तक, सारुन के, उस पानी की तांकी में हमें कहीं पर भी, इलेक्रिक वायर नहीं मिली, नहीं मिली, नहीं मिली तो मैंने ये कब कहा कि ये जो जलने की निशान है ये इलेक्रिक वायर की मज़े से है मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो जलने की निशान है ये इलेक्रिक शॉक की वज़े से है अर लेकिन जब इलेक्रिक वायर ही नहीं तो फिर इलेक्रिक शॉक लगे का ऐसे है यह तुम दूड़ो ना यार! तुम दूड़ो का क्या मतलब है? सर, इन दूनों की मौत इलेक्ट्रिक शॉक लगने के वएसे हुई है, मगर पानी में लाइब बायर नहीं था, तो फिर उन्हें वो शॉक लगा का असे? मैंने कुछ और कहा? मैंने कुछ और कहा? दिवार के तरफ मूख अरके कड़े हो जाओं Get lost कुछ औरी चक्कर है कुछ तो छूटा है हमसे कुछ तो छूटा है पर क्या? जो कुछ भी है उस पानी के टांकी के अंदर ही है पानी के टांकी के अंदर इस पानी के टांकी को फिर से जाचना पड़ेगा फिर से खोदो इस पानी के टांकी को खोदो झाल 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 बीजे डी तेमने टेंक आणक बना रख रहा हैं? तो यह जए चक्कर है, यह अ देरा है तंद बना रख रहा है यह मचलिया तो गड़नी अचीब किसम की मचलिया लग रहे है जए कोंसी ए हम उसी इस तो तुमने इस मुर्दा घर से किसी को लाश ले जाते हुए देखा था? नहीं साब, देखा होता तो बोलता है ना, मैं वो अटेनेंट भीकू की तरह थोड़ी डरपोख हूँ कैसे हो सकता है? उस बेकू ने तो देखा था? ठीक है उसने जो देखा उसे लगा कि वो आत्मा थी तुम, याद करो दिमाग पर जोर डालो, कुछ तो हुआ होगा, कुछ तो अजीब लगा होगा तुम्हे उसरात हाँ साब, वीधर आया था, एक हारे रंग की डश्मिन ट्रॉली लेकर क्लीनर, क्या वक्त रहा होगा? रात का एक बच रहा था साब रात को एक बचे मुर्दा घर में क्लीन आया था तुमने रोका उसे, पूचा उसे कि इतनी रात वो मुर्दा घर में क्या साफ करने आया था उसका डश्मिन चेक किया तुमने क्या चेक करता साब, मेरो को लगा वो सचमुच वाला क्लीनर है सर मरजा यह स्मोक के निश्टर मिला है तुमाँ शायद इसी में से निखला होगा आफ्रेडी, इसी इसे दुमाँ छोड़ा गया होगा यह क्या हो रहा है कुछ समझ को नहीं हारा शुटे देखा, बोल अधर में बोलता आत्मा नहीं आएगा अभी सब को गाइब कैसा करता है देखो आत्मा यह माजरा क्या आत्मा नहीं सर सर, रोश्नी टिम्टिमानी की वज़े है यह क्लिप अब समझ में आया कि वो धुआ कहां से पैदा हुआ था यह कुई आमी नहीं है उसने इस क्लिप और इस स्मोग कैनिस्टर का इस्तमाल किया और इन सारे एफेक्स की वज़े से भीकू को लगा कि लाश हवा में उड़ रही ये बात तो है सर जिसने भी ये सब किया है वो जादू जानता होगा उसने सारे जादूई निस्खों का इस्तेमाल इस तरीके से किया है कि भीकू को लगे वो एक आत्मा है लेकिन वो है कौन और उसके इस चादूई खेल खेलने के पीछे उसका मकसद क्या है ये देखो बास कुछ ऐसा हुआ हो उस तंकी में एक आर्टिपीशल बेस नकली तल बनाया था जैसे इन दोनों गोताखोरों ने इस आदमी की लाश को निकालने के लिए उस तल पर पैर रखा इन दोनों के वजन की वज़े से इस तल खुल गया और इसके नीचे से छिपी हुई ईल मचली बाहर निकली और उसने इन दोनों गोताखोरों को छुआ मचली में छुड़ा और बहुत होगी? ये कैसे हुआ सर? हो सकता है, क्योंकि एल मचली में इलेक्ट्रिक करंट होता है बहुसे एक बात और, एल मचली की पूँच रसी से बंदी हुई थी और वो रसी एक खास मेकनिजम के जरीए उस नकली तले से जुड़ी हुई थी जैसे ही एल मचली में उन दोनों लोगों को छुआ, उस मेकनिजम के जरीए ये तला अपने आप बंद होने लगा और एल मचली जाकर के वापस उस नकली तले के नीचे छुप गए और हम लोगों को पता ही नहीं चला के आखिर ये एले की शौक लगा है तो लगा कैसे लेकिन सर जब हमने उस टैंक के आर्टिफिशल बेस पर पैर रखा तो हमारे वजन से हो क्यों नहीं खुला वो इसलिए भी नीट के साना का सारे इंतिजाम सिरफ एक बार काम में आने के लिए बनाया गया था हाँ सर वन टाइम मेकैनिसल मचली भी करण मारती है हाँ और कोई चोटा मोटा करण नहीं पूरे 600 वोल्ट का करण एक की बार में इंसान की मौत हो जाती है और वहाँ पर एक नहीं तीन तीन मचलियां थी इन सर हमारे देश में ऐसी मचलियों के बारे में पहले कभी नहीं सुना क्योंकि ये मचलियां सिर्फ नौर्थ अमेरिका में बाए जाती सर मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री भले ही थोड़ा कबजोर हो मगर भुगोल शास्र जोग्रफी बहुत स्ट्रॉंग है नौर्थ अमेरिका सौथ अमेरिका के उपर होता है सर यार ये चित्रोली ने क्या भेज दिया गा इल इल हिंदुस्तान में लाना मना है सरूंकिया तो लगता ये इल मचलि भी स्मगल की गई है बिलकुल और सर ये आर्टिफिशल बेस भी पूरी प्लैनिंग के साथ पनाय गया था पूरी प्लैनिंग के साथ और ये बनाने में कम से कम एक मेना तो लगा होगा पता लगाना पड़ेगा पता लगाना पड़ेगा उन मजदूरों का जिन्होंने ये टांकी बनाई आर्टिपिशल बेस वाले टांकी विरीद बंगलो नंबर पंदरा के पास यही एक जगा है जहां सुबत ते शाम तक आद्मी काम के लिए खड़ रहता जो रहें इंसर चल के पूछते हैं शाहिद इने पता हूं कि उस बंगलो का टैंक किसने ठीक किया था बाई साब ये पंदरा नंबर जो बंगला है सामने उसके पानी का टैंक यहां पर इसने ठीक किया ता क्या नहीं मालूँ अरे बाई साब पंदरा नंबर बंगलो के पानी का टैंक किस ने ठीक किया ये कुछ पता है आपको? हाँ साब वो पानी की टंकी हम नहीं बनाई थी अज़े एक काम किस ने आप लोगों को सुपा था? साब एक आर्किटेक्ट ने अज़े उस आर्किटेक्ट का नाम पता कुछ है आपके पास? नहीं साब, हमें उसके बारे में कुछ भी नहीं मालूम हमें जो भी कॉंट्रेक्टर या आर्किटेक्ट आके काम के लिए बोलता है हम उसके साथ साइट पे चले जाते हैं अच्छा, तुम रोगों को उसकी शकल तो याद होगी, कैसा दिखता थो? चेहरा तो ठीक से याद नहीं, क्योंकि उन्होंने काला चश्मा और टोपी पहन रगी थी काला चश्मा टोपी पहनी थी लेकिं, कुछ याद तो होगा तुम्हें? कैसा था, दिखने में कैसा था, या आवाज कुछ भी? साहब, वो आर्किटेक्ट साबना छीकते बहुत थे जिस धूल मिट्टी में वो काम करते थे, वो ही उनसे बरदास नहीं होती थे कमाल है, जो आदमी धूल मिट्टी में काम करता है, उसे धूल मिट्टी से ही अलर्जी, कुछ तो अजीब है लगता है कोई बड़े प्रोजेक्टी बात करना चाहते हैं, और हम सब को एक ही सक्स नहीं बुड़ाया है, कोई बात नहीं, सारा प्रॉफिट हम सब बिलके बाट लेंगे, क्यों? क्यों नहीं? हाँ, बिलकुल, आप हमेशा पहले प्रॉफिट की सोचते हैं, लेकिन कम से कम ये भी तो सुन लीजिए, के काम क्या है? हेलो सर, हमें आप से मिलकर बहुत ही खुसी हो रही है, वो नहीं भी चाहिए, लेकिन सर, आपने हम तीनों को इस लेकर पर क्यों बुलाया, क्यों? नहीं बुला सकते, जी, वो मतलब नहीं था, अगर किसी प्रोजेक्ट के बारे में बात करनी थी, तो आपके ओफिस या हम तीनों में से किसी के ओफिस पर बैटके चर्चा हो सकती थी, यहां इस तरह इस बिल्डिंग की टैरिस पर बुलाने का मतलब कुछ समझ में नहीं आया, आप लोग विश्वास रखिया हम पर, हम कोई भी काम बेवज़ा नहीं करते हैं, देखिए ये प्रोजेक्ट कोई छो प्लान है, मेरा मतलब है कि कोई गैर कानूनी बात तो नहीं है सर, अरे आप लोग टेंशन मत लीजिए, हम लोग कोई भी गैर कानूनी काम नहीं करते हैं, इस देश के कानून का बहुत मान रखते हैं हम, बताएए आप हम से क्या बनवाना चाहते हैं, एक खास किसम का सुरं सुरंग, कैसी सुरंग, और कहा बनवाना चाहने सर, हजारों फेट नीचे, पानी के अंतर, क्या, लेकिन ऐसा अंडर वाटर तैनल बनाने का काम तो सरकार का है, आप जैसे बिजिनेसमें का नहीं है, लेकिए, जब तक ये प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हो जाना, ये को अंडर वाटर टरनल बनाना है, बस, बताईए, आप हमसे कहा बनवाना चाहते हैं, बैंडरा वरली, सीलिंग के नीचे, अगर आपका ये मजाक करने का अनोखा अंदाज है, तो माप कीजेगा, आपका ये अंदाज हमें पसंद नहीं आया, प्रूप, प्रूप, लोılan साथि, आचाहँ, आचाहँ, अब हम अची तरह से समझ गए, कि ये प्रूजेक्ट हम किसे देंगे, आप, और आप, आप दोनों की जरूद नहीं, आप जा सकते हैं, आप जा सकते हैं, आचाहँ, ये हमेँ ना बात, ये प्रूजेक्ट आपको मिलता है, आप हो जा सकत तो ये प्रोजेक्ट हम आपको देते हैं वैसे मलाड में बंगलो नंबर पंद्रा में वाटर टेंक में एक खूफिया जगह बनाई आपने, नहीं? नहीं सर, मैंने नहीं बनाई सर, मैंने नहीं बनाई याद किजिए, शायद कुछ याद आजाए? नहीं सर, मैंने नहीं बनाई सर अफने नहीं बनाई? दी सर तो ठीक है फिर मैं याद दिलाता हूँ आपको नहीं बाइद याद आजाए अब याद आ गया? हा, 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 हाई बोल हाई, हाई, हाई लुप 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 कि अपकाटा मुटसो भी लुप मैं अफर मैं ! सार, सर लगता है खूनी यही पे है सार अंतर चल कहीने दब होच लेते नहीं, जल बाजी में कोई काम ने करना है और दुश्मन को कभी भी कमजोर मत सामाजना साचीने काम करो, पीछे जगर कंदर गुष्ने का कोई रास्ता है क्या देखो हम लोग आगे से जलते हैं, चलो बहने यह क्या सार, एकना थूआ? हाँ, मुहाने साचत की पुरी ताहरी की गई है क्या सकति की magic क्या है क्या है दूब्स पेली वोब्स मुब्स झाल झाल कर आख और हिसमार भॉक्त कई एयॉ कि आल को अजूँनगर को मुझेकर अजूँड़ कर दो कि गॉझे ये, कि नीनन कि आख सो जाख से वहास bucks पहरे रोडी, कि अहले शच। खेख में, आरम से और जो होता है, रो दिखता नहीं है देखो माना के तुम बहुत ही खोनार जादुगर हो CID को भी जासे में डाल दिया है लेकिन ये सब करने के पीछे वज़ा क्या है? क्योंकि इस दुनिया में लोग चमतकार को ही नमस्कार करते हैं और मैं अपना नाम अमर करना चाहता हूँ सर्वस्ष्ट, सर्वत्तम जादुगर बनना चाहता हूँ इस दुनिया का जिसका नाम पूरे विश्व के इतियास में लिखा हो इस बार तो तुम लोगों की वज़े से मेरा सपना अधूरा रह गया लेकिन आम अधूरा बार करूँगा उससे भी बड़ा चमतकार करूँगा मैं और एक और बार मासुम लोगों के जान का बरिदान लोगे हैं भगवान ने तुम्हें इतना हुनर दिया है उसका दुरूपयों क्यों कर रहे हो तुम किसलिए मेरी छोड़ो अपनी सोचो आप यहां से तुम लोग निकलोगे क्या से तुम्हें पकड़कर यह आदमी यही इसी बंगले में कही है चलो तेख देख कहा चुपावाँ तुम्हेंग तुम्हेंट स्थम्हें कि अब बार तुम्हारी तारीफ कर रहे का मवन कह रहा है शाबाश एक और टेस पास कर लिए आप लोगों अब बस दो कदम दूर आप मुझे पकड़ने से आओ पकड़ लो मुझे आओ मोग अचाहे अभी पकड़ने देज़ एक मेंट अभी नहीं सद्ना आओ हुआ सर इस थर तो हम अभी पकड़ नहीं पाएंगे सही कि अरे हो तुम कभी पकड़ने़ पाओगे मुझे क्यो कि मैं एक हवा की तरा हूँ जिसे तुम महसूस तो करसकते हो लेकिन पकड़नेही सकते कोईन फेगने से शॉर्ट सरकिट हर बया है तो सकते दुझी बार और अटैक करने से यह सरकिट कम्सवर पढ़ जाए जो कुछ भी है अटाक करो तुम्हारे माय जाल का पर्दा फाश हो गया अब जरा ये चेहरे से पर्दा हठाओ पर्दा असली चेहरा दिखाँ तुम्हार ये तो जादू का टिसी उंगा रहे है नाम, पैसा, शौरत, सब कुछ दा तुम्हारे पास लेकिन लालच, लालच ने तुम्हें इंसान से हैवान बना दिया हैवान नहीं भगवान हूँ मैं, समझे? अब तुम लोगों ने मुझे पकड के इतना बड़ा पाप किया है अब मैं तुम तीनों को इतना बड़ा शराब दूगा के तीनों ऐसी दुनिया में पहुंच जाओगे यहाँ पीने को सिर्फ गरम खून मिलता है और खाने को उबलती हुई हटी फिलाल तुम्हें हम उस दुनिया में भेज रहे हैं जिसे आम आदमी जेल कहते हैं ले चलो जे ज़र पोज़ दूर झाल झाल